सो हे फैम, कैसे हैं आप लोग? It's BADBOYSWAP back again with another video. तो गाइस आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपना laptop या pc ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं valorant खेलने के लिए। और गाइस अपने वीडियो पे एक स्ट्राइक आ चुका था, वो स्ट्राइक का सारा इशू सॉल्व हो चुका है। अगर आप लोगों को उसकी वीडियो चाहिए कि कैसे मैंने बस चार पाँच दिनों में वो स्ट्राइक हटवा ली, तो कमेंट करके बताना, बहुत यूज़फुल है आप लोगों के लिए, स्पेशली यूट्यूबर्स के लिए। तो कमेंट करना और बताना। और आज के वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं valorant खेलने के लिए। और गाइस वीडियो ज़रा सी लेट होने वाली है क्योंकि गाइस मेरे पीछे चार चार वीडियो और बचे ये वीडियो छोड़ के, और 800 सब्सक्राइबर्स पे valorant की वीडियो आएगी, एज न्यू अपडेट भी आ चुका है। तो 17 subscribers more for the new valorant video. तो guys without wasting more further time let's begin the video. सबसे पहले गाइज आप लोगों को करना है विंडोज़ और आर दबाना है और उसमें सर्च करना है टेम्प, और ये और ये टेम्परेरी फाइल्स आपके pc को बहुत स्लो कर देती है। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, फिर आपको कंट्रोल ए दबाना है और सम को सिंपली डिलीट कर लेना है। इससे क्या होगा कि आपके pc को ये बहुत फास्ट कर देगा और आपकी प्रोसेसर पे ज़्यादा लोड नहीं आएगा और आपकी गेम आराम से वर्क करेगी। जो हो सकता है उसे ट्राई अगेन करके देख लेना, वरना स्किप कर देना, और ऐसा एडमिनिस्ट्रेशन परमिशन दी होगा तो कर देना। तो गाइज नेक्स्ट आपको वही करना है, विंडोज़ प्लस आर दबाना है और यहाँ पे सर्च करना है परसेंट टेम्प परसेंट। तो गाइज ये भी एक टाइप का टेम्प्रेरी फाइल्स का फोल्डर है जिसमें बहुत सारे टेम्प्रेरी फाइल्स होते हैं। ये देखो यहाँ पे, और इसको भी कंट्रोल ए करके आपको सिंपली डिलीट कर देना है। और गाइज ये आपको है ना हफ्ते में एक दो बार तो ये स्टेप आपको कर ही लेना है, जिससे आपका pc अच्छा खासा रहेगा। फिर से विंडो प्लस आर दबाना है और इस बार आपको सर्च करना है प्रीफेच। तो यहाँ पे मैं स्पेलिंग दिखा दे रहा हूँ आप लोगों को, एकदम सही से डालना वरना एरर आ जाता है। और फिर एंटर दबा देना, ऐसे परमिशन पूछेगा तो कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है आपको। और यहाँ पे फिर आपके सामने ऐसे बहुत सारी टेम्प्रेरी फाइल्स आ जाएंगी। फिर से कंट्रोल ए दबाना है और सिंपली सबको डिलीट कर देना है। कुछ डिलीट्स नहीं होंगी, एक बार ट्राई अगेन क्लिक करके देखना, हुआ तो हुआ वरना स्किप कर देना है। और ये हो चुका है अभी सारे टेम्प्रेरी फाइल्स डिलीट करके। इससे आपका ये होता है आपका फर्स्ट स्टेप कंप्लीट। तो गाइस सेकंड स्टेप में आपको करना है अपने बैटरी आइकन पे क्लिक, और जैसे ही वो बैटरी आइकन पे क्लिक करते देखो अभी मेरा pc कितना स्लो हुआ। तो अभी इसको आपको इधर ऑप्शन आ जाएगा, जैसे बैटरी खुल जाता है। तो गाइस जैसे देख सकते हो बैटरी का खुल चुका है, ये बेटर परफॉर्मेंस होगा, इसको आपको बेस्ट परफॉर्मेंस पे कर देना है, जिससे आपका pc बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो इससे सेकंड स्टेप हो जाती है कंप्लीट।
तो गाइस अभी आपको क्या करना है, सेटिंग्स में जाना है और सेटिंग्स में जाने के बाद सिंपली वहाँ पे एक सर्च बॉक्स होगा, उसमें जाके आपको सर्च कर लेना है ग्राफिक्स सेटिंग्स। और यहाँ पे देखो ऑप्शन आ चुका है, तो सिंपली उसको क्लिक करके ओपन कर लेना है। यहाँ पे ब्राउज का ऑप्शन होगा, उसके ऊपर क्लिक करना है और इससे आपका फाइल मैनेजर खुल जाएगा। और अभी आपको आपकी गेम की लोकेशन पे जाना है। तो मेरा देखो सी ड्राइव में था, ये देखो रियॉट गेम्स का फोल्डर है यहाँ पे। इस रियॉट गेम्स के फोल्डर में valorant में जाना है, लाइव में जाना है और फिर शूटर गेम में जाना है, फिर बाइनरीज, विंडो 64 और यहाँ पे देखो ये होगा और इसको सिंपली ऐड कर देना है। ये सब स्टेप आसानी से कर लेना, चाहे तो वीडियो को पॉज करके कर करो और यहाँ पे सिंपली आपको हाई परफॉर्मेंस पे सेव कर देना है। इससे आपकी valorant की हायर परफॉर्मेंस सेव हो जाती है। और एक बार रिफ्रेश कर लेना है और फिर से विंडोज़ आर दबाना है। अभी हम कुछ फाइल्स में चेंज करेंगे और ऐप डाटा सर्च कर लेना है। यहाँ पे यहाँ पे ऐप डाटा सर्च करने में ये फोल्डर आएगा, तो आपको लोकल में जाना है, नीचे स्क्रॉल करना और valorant नाम का फोल्डर सर्च करना। ये देखो valorant आ चुका है, इसमें जाना, इसके बाद सेव्स में जाना, इसके बाद कॉन्फ़िग, इसके बाद ये ऊपर वाला फोल्डर में जाना है, बहुत बड़ा नंबर, फिर विंडोज़ में जाना है और यहाँ पे होगी गेम सेटिंग्स। इसको सिंपली नोटपैड में खोल देना है और सबसे नीचे जाना है स्क्रॉल करके और यहाँ पे जो ये जो मैं चेंजेस कर रहा हूँ नंबर्स, वो आपको कर लेने हैं। तो ये क्वालिटी ज़ीरो कर देनी, effects quality zero, texture quality zero already है, पोस्ट प्रोसेस क्वालिटी ज़ीरो कर देनी है, शेडो, शेडो क्वालिटी भी ज़ीरो कर देनी है और एंटी एनालाइज क्वालिटी वो भी ज़ीरो कर देनी है। और व्यू डिस्टेंस क्वालिटी यहाँ पे मैंने गलती से, अ, ज़ीरो किया, वो वन कर देना। और यहाँ पे रेजोल्यूशन क्वालिटी है ना, उसको फोर्टी से फिफ्टी परसेंट में रख सकते हो, पर मैं फोर्टी रख रहा हूँ, अभी फोर्टी रख के ट्राई कर लेना। और फिर ये हो गया और यहाँ पे फाइल्स में जाके सेव कर देना है और उसके बाद आप क्लोज कर सकते हो। तो गाइस इससे आपकी गेम मस्त चलेगी और मैं आपको गेम खोल के भी दिखा देता हूँ। तो गाइस जैसा देख सकते हो अभी यहाँ पे खुलने के ऊपर ऐसा इंटरफेस आ रहा है। तो अभी तक पूरी गेम खुली नहीं है, खुलने के बाद आपको पूरा दिखा देता हूँ। तो गाइस जैसे देख सकते हो अभी अपनी गेम खुल चुकी है। तो अभी गेम में भी कुछ सेटिंग्स में करनी है। तो अभी यहाँ पे आपको ग्राफिक्स सेटिंग वीडियो में जाना है और इसको आपको सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है ना, ये वाला देखो सिक्सटीन हर्ट्स वाला, सिक्सटी हर्ट्स वाला, इसको चूज़ कर लेना और सारे ग्राफिक्स ऑप्शंस को ऑफ कर देना है, ठीक है। ये देखो जैसे मैंने यहाँ पे सारे ऑफ कर रखे और ये देखो graphic quality low off off सब कर देना और बस ये वाला इंटू वन रख देना, बाकी सब ऑफ कर दिया तो भी चल जाएगा। तो बस यही सेटिंग्स थी जो गेम इन गेम आपको करनी थी। और अभी मैं इसके बाद आपको थोड़ा सा गेम प्ले भी दिखा देता हूँ। So guys enjoy the game play.
तो गाइस जैसे देख सकते हो अभी अपनी गेम स्टार्ट होने वाली है और ये देखो मतलब प्रैक्टिस लगाई अभी मैंने फ़िलहाल तो। और ये देखो अभी इतना स्मूथ चल रहा है मेरे इसमें, देखो कितना smooth, almost I think forty to thirty F P S मिल ही जा रहे होंगे। और गाइस मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि क्या आप लोग एक ऐसी वीडियो चाहते हो जो कि कॉमन क्वेश्चंस पे बेस्ड हो, जैसे कि मेरे हर एक वीडियो के नीचे कुछ क्वेश्चंस आते हैं जो कि कॉमन होते हैं, मुझे लगता है कि वो कॉमन ही होते हैं, जैसे एक्सट्रैक्शन में प्रॉब्लम अपडेट वगैरह के रिलेटेड। तो अगर आप लोग को ये वो वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और गाइज मैंने बोला था 800 सब्सक्राइबर्स पे न्यू वीडियो डालूंगा। तो गाइज मुझे एक न्यूज़ मिली है कि 25 को एक न्यू अपडेट आने वाला है पैच नोट 2.9 का। तो जैसे ही वो अपडेट मैं कर लेता हूँ, फाइल्स को कंप्रेस करके मैं अपलोड कर दूंगा और वीडियो भी चैनल पे जल्दी से अपलोड कर दूंगा। तब तक आप लोग सब्सक्राइब करो और थोड़ा सा वेट करो गाइस, क्योंकि 25 को अपडेट आने वाला है। तो जैसे आएगा तो मैं कर दूंगा और आपको बता दूंगा। तो गाइस एंजॉय गेम प्ले। तो गाइस कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और अच्छा नहीं लगा हो तो कमेंट करके बताना कि मुझे क्या-क्या और चेंजेस करने चाहिए। और ये सब आप सेटिंग्स अप्लाई कर देना, ध्यान से वीडियो को देखो, सारा कंप्लीट देखो ताकि आपकी valorant एकदम मस्त से चल जाए। तो बस गाइस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then good bye.